उत्तर मध्य रेलवे द्वारा आयोजित अड़सठवीं अखिल भारतीय अंतर रेलवे टेबल टेनिस चैंपियनशिप प्रतियोगिता रेल गांव सूबेदारगंज के स्टेडियम में चल रही है। इस प्रतियोगिता में देश के अनेक रेलवे डिवीजन के खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। इस मौके पर वरिष्ठ जनसंपर्क अधिकारी अमित मालवीय ने बताया कि ये पहला ऐसा मौका है जब उत्तर मध्य रेलवे को अखिल भारतीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप प्रतियोगिता की मेजबानी सौंपी गई है। इस प्रतियोगिता में 12 पुरुष और 7 महिलाओं की टीमों ने लग, की, टीमों के लगभग 110 से अधिक खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। ये चैंपियनशिप 5 नवंबर तक चलेगी।
प्रयागराज में रेलगांव स्थित जो हमारा स्टेडियम है वहाँ पर अंतर जोनल भारतीय रेल टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है। इस चैंपियनशिप में संपूर्ण भारतीय रेल से 12 जोनों की पुरुष और 7 जोनों की महिला टीमें सहभागिता प्रतिभागिता कर रही हैं और लगभग 100 खिलाड़ी हैं। यह उत्तर मध्य रेलवे खेल संघ द्वारा पहली बार इस स्तर की यह प्रतियोगिता टेबल टेनिस की आयोजित की जा रही है। यह हमारे लिए गौरव का, का विषय है। इसके लिए सारी व्यवस्थाएं की गई हैं।
मैं इंडियन रेलवेज का रेफरी हूँ इस टूर्नामेंट के लिए। मैं ब्लू बैच इंटरनेशनल अंपायर हूँ और ये sixty eighth all India inter railway table tennis championship दो तीन साल के बाद गैप के बाद हो रही है। बीच में दो साल कोविड आ गया था और इस बार एनसीआर रेलवे इसको होस्ट कर रहा है और इसमें कर ऑल ओवर इंडिया से करीब 12 टीमें मेन में और सात टीमें वुमेन में पार्ट ले रही हैं, जिसमें करीब 100 से 110 खिलाड़ी और कोचेज मिलाकर ये भाग लेना है।
मैं साउथ ईस्टर्न रेलवे से आया हूँ। अभी हम लोग का टीम का क्वार्टर फाइनल्स है सी एल डब्ल्यू के साथ एंड मैं करंटली इंडिया नंबर सिक्स हूँ इन मेन सिंगल्स। मेरा यही उम्मीद है कि हम लोग इधर टीम टाइटल भी जीते और मेरा पर्सनल गोल है मैं सिंगल्स भी जीतूँ इधर एंड मेरा टारगेट है कि नेक्स्ट ईयर एशियन गेम्स उसमें इंडियन टीम में रहूँ।